ओरियर जंगल मौसम बदलते ही अस्पतालों में मरीजों की संख्या में काफी इजाफा हो गया है वहीं डैंगू के मरीजों का आकड़ा भी लगतार बढ़ता जा रहा है गाजबाज जिलास्पताल में डैंगू से मिपटने के लिए पुर्जो और उपाय किये जा रही है डैंगू बाइड में आने वाले मरीजों के लिए पूरी व्यवस्था की गई है जिले में आंकडों के मताबिक डैंगू के 600 से अधिक मामले पाये गई है अकेले जिलास्पताल में ही डैंगू के 100 से जादा मरीज एडमिट कराई जा चुके थे जिन में से अधिक तर का सफ़ा लिलाज संभव हो पाया है आंकडों के मताबिक अब तक डैंगू के मरीजों में 100 से जादा बच्चे भी शामिल है अस्पताल के डैंगू वार्ड में मरीजों को लेकर किसी भी तरह की कोतहा ही नहीं की जा रही सबसे अधिक चिंता बच्चों को लेकर ही है जिलास्पताल के CMS अनुराग भारगव का कहना है कि वदलते हुए मौसम के साथ साथ डैंगू के मच्चर से भी वच्चों को बचाने की काफी जादा जरूरत है उन्होंने बताए कि डैंगू का मच्चर दिन की समय ही हमला करता है इसलिए घर में कहीं भी पानी एक अत्रिक ना होने दे उन्होंने इस मच्छर की पहचान भी बताई है कि उस पर धारिया होती है राहत की बात तो यह है कि अधिकतर मरीजों का सफल इलाज हो रहा है डेंगु वार्ड में हमने देखा है कि मरीजों की बैड़ पर मच्छरदानी का भी अलग से इंतजाम सरकारी हस्पताल में किया गया है जानकार बताते हैं कि इस तरह के उपाई लोग घरों में भी मच्छर से बचने के लिए कर सकते हैं राजयवाद में डेंगु बहुत ज्यादा बढ़ गया है और आफड़ा 600 से उपार पहुंच गया है लेकुट मरीजों का क्या कहना है किस तरह की तैयारी अम्मजी अस्पताल में टीस बैड़ेट डेंगु वार्ड बना हुआ है और उसमें अभी तक हम लोग 102 मरीजों का इलाज कर चुके हैं और किसी की भी म्रत्यू नहीं हुई है और प्लेक्लेक्स हमाई पास एविलेबिल हैं जो भी कुछ मरी जाता है तो उसको हम लोग चार पांच जांचे करा लेते हैं उसका कॉमन ब्लेकाउं करा लेते हैं टाइ बीमारी होती है उसका इलाज कराया जाता है और टेंग्यू के अभी तक हम लोग 102 मरीजों का इलाज करा चुके हैं लोग किस तरीके से बचें आप डॉक्टर हैं और यहां सीनियर बत्पते नाथ हैं तो जो आम जंता उनको किस तरीके से बच सकते हैं कोई मैसेज दे नहीं पर अगर सफेद धारिया मच्छर में आपको देख रही हैं तो वह बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है फिर टेंग्यू का मर्चर जो होता है वह साथ पानी में होता है आपी के घर के अंदर वह पैदा होता है क्योंकि आपने कप प्लेट या कोई बरतन ऐसा रखा का मच्छर देखे ताइगा इंग्यू का मच्छर देखे तो उसका तुरंट जाके ये जो आपनेको ठालिक चाहिए और सबसे ज्यादा पानी थे होता है और सबसे ज्यादा यह देखा गया है कि जो चृण्यों को पानी पिला३प जो उसमें एक प्लेट रखते हैं और यहां कुत्ते को पानी पिलाते हैं उसमें यह सबसे जादा होता है तो इसको आपको देख के और उसी को खाली कराना है और यह आम जनता की खुद की अपनी जिम्मेदारी है और हर आदमी को इस मौकम में मौसम में अपना जो है एक कमेट यह कोज चुछ चेक कर लाते हैं